आप सभी लोग का हार्दिक स्वागत है मेरे चैनल MLT NEWS में। पैरामेडिक्स के अंतर्गत आने वाले बहुत सारे अभ्यर्थियों के लिए वैकेंसी जारी की गई है, वो भी ऑल इंडिया लेवल की भर्ती है। तो आइए संपूर्ण जानकारी इसी वीडियो में आपको प्रदान करते हैं कि वैकेंसी कहाँ की है, लास्ट डेट क्या होगी और किस कितनी सैलरी होगी, क्या क्वालिफिकेशन के लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं, कौन-कौन सी पोस्ट होगी, कितनी पोस्ट है, सभी जानकारी। और जो भी साथी नए हैं प्लीज़ चैनल को subscribe ज़रूर कीजिए। बहुत सारे लोग subscribe नहीं करते हैं और ऐसे निकल जाते हैं तो नुकसान उनका ही होता है। मैं बार बार ये चीज़ रिपीट करता हूँ। महत्वपूर्ण जानकारी है और बहुत सारे मुद्दों पर हम हमेशा डिस्कस करते हैं। तो सिलसिलेवार तरीके से एक एक करके जो है कि एक पोस्ट के बारे में डिस्कस करेंगे। तो lab technician, pathology, microbiology, biochemistry, blood bank, radiotherapy, बारह पोस्ट है, सत्ताईस हज़ार सैलरी है। टेन प्लस टू साइंस होना चाहिए, DMLT दो साल डिप्लोमा होना चाहिए और दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। और डिजायरेबल में BscMLT है, अर्थात ये चूंकि DMLT वाले ही लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब इसमें भी, भी जो है बड़ी विडंबना है, गड़बड़ है। और जो ब्लड बैंक के लिए जो मांगा गया है उसमें ज़रूर ये कहा गया है कि ब्लड बैंक में जो है, ब्लड बैंक के लिए दो पोस्ट है, DMLT चाहिए, एक साल के वर्किंग एक्सपीरियंस चाहिए वो भी ब्लड बैंक का, और साथ में बीएससी, अगर BscMLT है तो BscMLT वाले लोग भी उसमें अप्लाई कर सकते हैं और छः महीने का उनका एक्सपीरियंस होना चाहिए ब्लड बैंक का। ये क्लियर हो गया। अब, अब आपको जो है थोड़ा सा विस्तार से और भी बता-, बताते हैं। फिर उसके बाद जो है मेडिकल सोशल वर्कर की वैकेंसी है। अब एक वैकेंसी और भी है, छः पोस्ट है इसमें। लैब अटेंडेंट की पैथोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री छः पोस्ट है, चौबीस हज़ार सैलरी मिलेगी। डिप्लोमा DMLT होना चाहिए और टेन प्लस टू साइंस होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद जो है फिर मेडिकल सोशल वर्कर की वैकेंसी है, मेडिकल रिकॉर्ड टेक्नीशियन की वैकेंसी है, जिसमें बीएससी मेडिकल रिकॉर्ड मांगा गया है और टेन प्लस टू साइंस होना चाहिए। क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट की वैकेंसी है, एक पोस्ट है, पैंतालीस हज़ार सैलरी है। फिजियोथेरेपिस्ट की एक पोस्ट है, स्पीच थेरेपिस्ट की एक पोस्ट है, पैंतालीस हज़ार। ओपीडी अटेंडेंट, ओपीडी अटेंडेंट की पोस्ट है। इसमें क्या है, मैट्रिकुलेशन फ्रॉम अ रिकॉग्नाइज, मतलब बारहवीं पास होना चाहिए। Certificate course in hospital services conducted by recognised institute, hospital services का जो कोई भी एक सर्टिफिकेट कोर्स होना चाहिए। फिर टेक्निकल ऑफिसर ऑप्टोमेट्रिस्ट है, एनेस्थीसिया टेक्नीशियन है। अब मैं आपको अंतर बताता हूँ। एनेस्थीसिया technician, एनेस्थीसिया टेक्नीशियन ठीक है ना। एनेस्थीसिया टेक्नीशियन यहाँ इन्होंने ये जो इससे डिग्री मांगी गई है, वहीं जो lab technician की पोस्ट है वहाँ पे जो DMLT मांगा गया है। क्यों किया इन्होंने? इसलिए किया कि अगर डिग्री वाले लोग अप्लाई करते हैं तो उसमें पैंतालीस हज़ार तनख्वाह देना पड़ती, तो इसलिए जो इन्होंने DMLT मांग लिया, जिसमें जो है इन्होंने सत्ताईस हज़ार तनख्वाह देनी पड़ेगी, जो डिप्लोमा है। ये कहीं ना कहीं जो है एक तरीके का जो मैं समझता हूँ कि ये आ, शोषण किया जा रहा है इस फील्ड वालों के लिए, ठीक है। टेक्निकल असिस्टेंट की पोस्ट है ईसीजी की, एक एक पोस्ट है सभी की, और बत्तीस हज़ार सिविल इंजीनियर्स की पोस्ट है पैंतालीस हज़ार। रेडियोग्राफी टेक्नीशियन, अब यहाँ देखो रेडियोग्राफी टेक्नीशियन है, टेक्नीशियन भी वो, परंतु यहाँ पे बीएससी क्वालिफिकेशन मांग लिया गया है, ठीक है। यहाँ बीएससी क्वालिफिकेशन मांग लिया गया है तो सैलरी हो गई पैंतालीस हज़ार रुपया। तो कहीं ना कहीं ये मेडिकल लैब टेक्नोलॉजिस्ट के साथ में या मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी की फील्ड वालों के साथ में जो है वो भेदभाव किया जाता है। इसका प्रमुख कारण ये है कि कभी ये सभी लोग जो है यूनाइटेड नहीं हैं, इस वजह से जो है दिक्कतें आती हैं, और तो इसके लिए जो है आप लोगों को थोड़ा बहुत कुछ ना कुछ करना चाहिए। फ्लीबॉटमिस्ट, <coughs> देखिए फ्लीबॉटमिस्ट की है, यहाँ पे भी जो है फ्लीबॉटमिस्ट का पांच पोस्ट है, टेन प्लस टू साइंस होना चाहिए, DMLT दो साल का एक्सपीरियंस, और अगर ब्लड बैंक में है तो फिर वही BscMLT सत्ताईस हज़ार। तो फ्लीबॉटमिस्ट की भी सेम क्वालिफिकेशन, lab technician की भी सेम क्वालिफिकेशन। मुझे तो ये समझ में नहीं आता कितना गड़बड़ है ये। तो भैया ये वैकेंसी जो आई है ये है broadcast engineering consultant India limited BECIL जिसको कहा गया है, और उसके द्वारा वैकेंसी जारी की गई है। और कहाँ के लिए है? बेसिकली जो है All India Institute of Medical Sciences AIIMS Guwahati Assam के लिए outsourcing, out S O U R C I outsourcing मतलब ठेकेदारी के तहत ये वैकेंसी जारी की गई, ठेकेदारी व्यवस्था के अंतर्गत, जो कि बहुत ही नुकसानदायक है। परंतु क्या करें, इस फील्ड के लोग जो है सोते हैं, इस वजह से कुछ नहीं हो पाता है। तो मैं सीधे चलता हूँ, लास्ट डेट क्या होगी, इक्कीस तीन दो हज़ार तेईस है इसकी लास्ट डेट है। डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको दे दिया जाएगा। और कुछ चीज़ बता दूँ मैं आपको, इसका एग्जाम होगा, जो भी साथी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं कर रहे हैं किसी भी अन्य एग्जामिनेशन की, तो वो लोग डिस्क्रिप्शन में लिंक बुक कर दिया गया है, उसमें आप परचेस कर सकते हैं बुक को और प्रिपरेशन कर, कर सकते हैं। इसके लिए भी जो आपको एग्जाम ही देना पड़ेगा, CBT computer based test. Last date जो है इक्कीस तीन दो हज़ार तेईस है। डिस्क्रिप्शन में लिंक जो है इस वेबसाइट का दे दिया जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग को मेरे द्वारा जो जानकारी दी जाती है वो समझ में आती होगी। तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, बेल आइकन को दबाना ना भूलिए। बहुत बहुत धन्यवाद।